वेलकम बैक दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं एक और नई वीडियो लेकर। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे लोअर बनाने में कौन-कौन से मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है और ये मटेरियल क्या रेट आता है। तो दोस्तों, जो आप ये पार्सल देख रहे हैं इसमें लोअर बनाने वाला सारा मटेरियल है। तो अभी आपके सामने हम इसे ओपन करेंगे और आपको दिखाएंगे हमने ये कौन-कौन सा मटेरियल लिया है लोअर बनाने के लिए और ये हमने क्या रेटों में लिया है। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है मेरा मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है और जो भी नॉलेज होती है वो आप लोगों को मैं वीडियो के माध्यम से देता रहता हूँ। तो इसी तरह की और भी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना यार। तो चलिए दोस्तों, अब इसे ओपन करके आपको दिखाते हैं कौन-कौन सा मटेरियल लिया है हमने। तो फाइनली दोस्तों, ये हमने ओपन कर लिया है और ये हमने सारा मटेरियल बाहर निकाल के रख लिया है आपको दिखाने के लिए। तो चलिए पहले देखते हैं हमने क्या-क्या लिया है। ये देखिए, हमने स्टिकर लिए हैं, ये हम लोअर में लगाएंगे। और इसके बाद ये हमने नाड़े लिए हैं, इसमें कई तरीके के नाड़े हैं, छोटे हैं बड़े हैं, कई साइज़ के नाड़े हैं इसमें। और यहाँ पर ये देखिए, ये हमने साइज़ लिए हैं और ये हमने चैनें ली हैं और धागा लिया है, लास्टिक ली है और ये पैकिंग के लिए हमने पन्नी ली है। इसमें लोअर बनाने का लगभग सारा सामान है। तो लोअर बनाने के लिए दोस्तों इतनी सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। चलिए अब बात करते हैं रेटों की। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे स्टिकर के रेट। ये स्टिकर की इस तरीके की शीट आती है। तो ये एक शीट का रेट है बारह रुपये और इसमें शीट में साइज़ के हिसाब से पीस निकलते हैं। अगर आप छोटे साइज़ का लेंगे तो ज़्यादा पीस निकलेंगे और बड़े साइज़ का स्टिकर लेंगे तो उसमें कम पीस निकलेंगे। और शीट ये इतनी बड़ी होती है। ये हमने सारी स्टिकर की शीटें ली हैं और इसमें कई तरीके के स्टिकर हैं, आप चाहें जो भी स्टिकर ले सकते हैं सिलेक्ट करके। दोस्तों, हमें ये बारह रुपये की शीट पड़ी है, हो सकता है आप लेने जाएं तो आपको महंगी मिले, पंद्रह रुपये तक की मिले, वो आप ट्राई कर लीजिए मार्केट में। उसके बाद बात करते हैं नाड़े की। ये बच्चे के लोअर में नाड़ा पड़ता है, इसका साइज़ है बयालीस इंच और ये हमें मिला है पचास पैसे पर पीस, यानी ये एक पैकेट पचास रुपये का है, इसमें सौ पीस निकलते हैं। इसके बाद ये फुल साइज़ का नाड़ा है, इसका साइज़ होता है बावन इंच और ये बड़े लोअर में पड़ता है। तो ये हमें मिला है एक रुपये चालीस पैसे का, यानी ये एक पैकेट एक सौ चालीस रुपये का है और इसमें सौ पीस निकलते हैं। ये नाड़ा थोड़ा अच्छी क्वालिटी में है। और इसके बाद एक नाड़ा और लिया है हमने, ये है ब्लैक कैप वाला नाड़ा, ये हमें पड़ा है अस्सी पैसे पर पीस।
ज़्यादातर लोअर में हम यही वाला नाड़ा डालते हैं क्योंकि ये सस्ता भी पड़ता है और देखने में भी ठीक ठाक लगता है। चलिए इसके बाद बात करते हैं लास्टिक के रोल की। तो दोस्तों ये सारे लास्टिक के रोल हैं। लोअर में और पैंट कट लोअर में यही लास्टिक पड़ती है। तो दोस्तों इस लास्टिक का साइज़ है दो इंच, यानी ये दो इंच चौड़ी लास्टिक है और इस रोल में करीब 28 मीटर है। इसमें 30 मीटर भी आता है, 25 मीटर भी आता है। वो जब आप ख़रीदें तो दुकानदार से पता करके ख़रीदें। ये हमें मिला है एक सौ पाँच रुपये का एक रोल। तो जब भी आप ख़रीदें एक बार चेक ज़रूर कर लें, पता कर लें कि इसमें कितने मीटर लास्टिक है। इसके बाद ये हमने धागा लिया है, ये सारा अच्छी क्वालिटी का धागा है और इसमें देखिए दस हज़ार मीटर है इसमें एक कोन में। और यहाँ पर इसका प्राइस लिखा है एक सौ नब्बे रुपये। तो दोस्तों ये हमें मिला है एक सौ दस रुपये का। मजबूत धागा होता है ये, मशीन तेज़ चलाओ कोई दिक्कत नहीं आती। और इसके बाद हमने ये जिप ली है, ये चैन लोअर के टिकट पॉकेट में लगती है। इस एक पैकेट में सौ पीस होते हैं। ये देखिए ये इसका साइज़ है पाँच इंच, ये टिकट पॉकेट में लगाने के काम आती है। ये हमें मिली है एक रुपये का एक पीस, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं, ये साइज़ होता है, इसे साटन का साइज़ बोलते हैं। और ये हमने लिया है एक सौ अस्सी रुपये का ये एक रोल। ये लोअर की बेल्ट पर लगता है। और इसके बाद जो हम ऊपर से साइज़ चिपकाते हैं, जब हम पैकिंग करते हैं तो हम इसे टैग पर लगा सकते हैं या फिर पन्नी के ऊपर लगा सकते हैं, जिससे पता चल जाता है कि पन्नी के अंदर कौन से साइज़ का पीस है। तो दोस्तों इस एक शीट में, इस एक पैकेट में दोस्तों करीब दस शीट निकलती हैं। तो ये एक पैकेट का रेट है तीस रुपये, यानी दस शीटें निकलती हैं इसके अंदर और ये तीस रुपये का एक पैकेट निकलता है, यानी एक शीट पड़ी हमें तीन रुपये की। इसमें सारे ही साइज़ मिल जाते हैं, हमने सारे साइज़ लिए हैं जो जो हम लोअर बनाते हैं। इसके बाद बात करते हैं टैग की। तो ये टैग हमें पड़ा है एक पीस पच्चीस पैसे का। ये इस तरीके का टैग होता है, क्वालिटी इसकी ठीक ठाक है। अगर आप बढ़िया माल बनाते हैं, महंगा माल बनाते हैं तो आप टैग भी उसमें अच्छा वाला लगा सकते हैं, एक डेढ़ रुपये तक का टैग लगा सकते हैं। ये एक पैकेट में एक हज़ार पीस निकलते हैं और ये हमें मिल रहा है दो सौ पचास का। इसके बाद बात करते हैं पैकिंग वाली पन्नी की। तो दोस्तों ये हमने प्रिंटेड पन्नी ली है और हम इसमें लोअर पैक करते हैं। तो, तो इसका साइज़ है नौ बाई तेरह।
देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, इस पर प्रिंट भी किया हुआ है, हंड्रेड परसेंट कॉटन लिखा है और इसका साइज़ है नौ बाई तेरह। इसमें हम लोअर पैक करते हैं और इसका रेट है एक सौ अस्सी रुपये पर के जी। और दूसरी पन्नी जो ली है वो हमने थोड़ी इससे अच्छी क्वालिटी में ली है। ये पन्नी भारी होती है और इसमें जो महंगा आइटम हम बनाते हैं वो पैक करते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, इसमें दोनों साइड प्रिंट किया हुआ है और इसका भी रेट है एक सौ अस्सी रुपये पर के जी। लेकिन ये भारी है उससे, तो इसमें कम पीस चढ़ते हैं और उसमें ज़्यादा पीस चढ़ते हैं एक किलो पर। और ये भी हमने सेम पन्नी ली है हंड्रेड परसेंट कॉटन की। ये बड़ी पन्नी है, मास्टर पैकिंग करने के लिए एक पन्नी में छः पीस आते हैं। तो दोस्तों ये सारा मटेरियल था जो मैंने अभी अभी लिया है मार्केट से और सोचा आपको दिखा दूं, एक नया अपडेट दे दूं, ताकि आप जब आप मार्केट में ख़रीदने जाओ तो आपको कोई धोखा ना हो और कोई दिक्कत ना हो, आपको रेट पहले से ही पता हो। तो ये हमने मटेरियल लिया है यूपी से ही, और अगर आप भी ये मटेरियल लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप हमसे वहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं। तो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। तो जल्द मिलेंगे इसी तरह की एक और नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद दोस्तों।